वेज़ को के विशादा आई होप याल आर गुड आज मैं लेकर किया है वह बहुत ही अलग सी यूनीक सी रेसिपी है यह बहुत ही अलग सी डिफरेंट सी सब्जी है तो मैं बना रही हूँ बिना तली पेसं के पकॉड़ी की सब्जी जिसमें हम बिल्कुल भी ऑईल का यूज नहीं करने वाले हैं बिना फ्राइ किये वें बेसं के पकॉड़े बनाएंगे और उसकी सब्जी बनाएंगे तो आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा साथ पे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और प्रेस करिएगा बेल इक चमच घरान पानि बहुतो चैनल कर आपने लुद्द से रहे का दोता है उिस में बस्ठό applies को आपके बाकर 354 युवसर तो आपके बाइप सब्सक्राइब को रहे ही एक बाक ह्ता ओनाख अलका सा गरम होता है तो मैं इसमें डाल रहे रहे हु एक तेबलस्पोन मस्टरण बस एक टेबल स्पून सरसो का तेल है बस इतने ही ऑईल में हम पूरी सबजी बनाने वाले हैं तो जैसे ऑईल गरम हो गया मैंने इसमें एट किया है थोड़ा सा एक छोटे साइस का प्याज चौप करके और थोड़ी सी दो तीन पिंच हेंग डाली है इसे हलका सा सौटे अच्छे से हमें इसे भूनना है जब तक कि इससे जो आल्य वह अलग नहीं हो जाता तब तक के लिए हमें इसे भूननें गया अच्छे से तो द्हग करके तब तब known के अराम से जिससे की जो जो सालो की जो fragrance है ना वो निकलने नहीं पाये और बहुत अच्छे से सब्जी ऑ करके रेडी हो तो दो मनट के लिए कवर किया था उसके बाद में कोल करके इसे अच्छे से चला रहे हूं तो आप देख सकते हैं जो है इसका सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है बढ़ अभी मसाला हमारा बिल्कुल भूना नहीं है तो चला करके वापस इससे कवर करूंगे थ इसमें ठोटल दो गलास पॉना आइट कर रही हूं और ऐसे पानी डालने कब बाद छे तरह से चला करके मिकस कर लेंगे और इसको अच्छे प्लकुल मिकस कर देना है बहुत जादा पानी थोड़ा ही घुटивать पानी इसमें प्लेट लगा करके ज्मयरे उबारनाने दूए त जब तक चले हम तयारी कर लेते हैं फकोड़ों की तो मैंने ले हाई बाउल उसमें में मैं डाल रही हूं 3-4 cup बीशन और इसमें डालूगी थोड़े से मसाले तो एक चाहता ही चमच हल्दी पाऊडर एक चाहता ही चमच गरम नावं एक चाहता ही चमच धनिया पाऊडर और ड बैटर हमें थोड़ा सा कम गीला बनाना है, जादा गीला बैटर नहीं रेडी करेंगे हम, जैसा हम पकॉड़ो का बैटर बनाते हैं बस वैसा ही समझेए, बैटर हमें बना करके रेडी कर लेना है, एक तम अच्छे से मैं इसको विस्ख करके स्मूध कर लूँगी, बिल्कुल इधर हमारी gravy जो है उसमें भी उबाल आ चुका है तो अभी मैं इसे open कर रही हूं और अब बारी है हमारे पकोड़े बनाने की तो मैं बगना रही हूं पकोड़े पानी में जी हां बिल्कुल पानी में पकोड़े बनाऊंगी कोई oil का यूज नहीं करना है हाथ को मैं नगीला क इसमें पानी लगा उसके बाद में बैटर लेकर के छोटी-छोटी सी पकोड़ियां हम इसमें चुआ देंगे डाल देंगे gravy में बिल्कुल छोटी-छोटी सी पकोड़ियां डालनी है थोडी देर में खुद बखुद फूल करके एकदम डबल हो जाएंगी और आप देख सक पकोड़ियां डाल दी हैं जितना हमने बैटर रेडी किया था और देखे पकोड़ियां अभी से फूलने लग गई है इनका साइज बड़ा हो गया है थोड़ा सा तो एक बार इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है उसके बाद में अभी से हम लेड लगा करके कवर करेंग तो सबजी हमारी एकदम अच्छे से कोखो चुकी है अब गैस का फ्लेम मैं आफ कर दूँगी और अब बारी है सर्विंग के मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ तो यह देखे है ना एकदम परफेक्ट एकदम वाव वाली बहुत ही मज़ेदार बहुत ही टेस्टी सब लगती है खाले में और मैं तो इससे मेरे घर में तो यह सबजी अक्सर बनती है तो यह थी हमारी आज की बहुत ही मज़ेदार सी बिना तली बेसन पकोड़ी की सबजी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर करिएगा कॉमेंट करिएगा और म पते के ले बबाद